आज की video में मैं आपको बताऊंगा जो चीप होता है यहाँ के साइड चौक, ये वाली जो देखिए ये वाला, इसको मोड़ने का स्पेशल तरीका जिससे आप बहुत फास्ट और आसान तरीके से इसको chauk open कर सकते हैं और चौक बना सकते हैं, ठीक है। और जो दूसरा जो दिक्कत होता है लोगों की, ये जो भाग होता है ना, ये वाली भाग देखिए, ये मोड़ने में बहुत दिक्कत होता है। कैसा होता है, ये ऐंठ जाता है या निकल जाता है या मोड़ने में ही नहीं बनता है, कैसा गलती होता है वो मैं बताऊंगा। फिर बाद में सही तरीका क्या है मोड़ने का वो मैं पूरी डिटेल में, और उसके बाद मैं बताऊंगा यहाँ पे कि यहाँ पे जो बहुत सारे लोगों के फट जाता है पहनने के बाद, अगर ज़्यादा टाइट होता है तो फट जाता है, तो उसका सही तरीका क्या है कि यहाँ पे कैसे सिलाई लगाएं कि फटेगा नहीं, ठीक है। मैं आपको बताऊँगा। बहुत सारे बिगनर्स हैं, उनको ये सारी चीज़ समझ में नहीं आता है या पहली बार जो होता है या जो सीख रहे होते हैं उनको मोड़ने में बनता नहीं ये चीज़ को। तो यहाँ पर ये चौक जो यहाँ से यहाँ तक पूरे बारीक तरीके से कैसे मोड़ते हैं, उसका सही तरीका क्या है और नीचे कैसे मोड़ते हैं, वो दोनों तरीका मैं इसमें एक्सप्लेन करूंगा और पूरे बारीकी से समझाऊंगा। तो चलिए चलते हैं मशीन पे। पहले मैं समस्या के बारे में बात करूंगा, जो तकलीफ़ कहाँ पे होता है लोगों को। यहाँ पे ये मुड़ता नहीं है ठीक से, कैसा नहीं मुड़ता है वो मैं बताऊँगा, अब फिर सही बताऊँगा कि कैसे होता है, ठीक है। देखिए ये दिक्कतें आता है, ठीक है। यहाँ पे निकल गया पॉइंट और यहाँ पे ये ऐठ गया, ठीक से बैठा नहीं, ठीक है। ये वाली दिक्कत आता है लोगों को, तो इसी दिक्कत को मैं सॉल्व करूंगा और साइड का जो चौक है open करने का सही तरीका क्या है वो मैं बताऊंगा और फास्ट कैसे मोड़ते हैं वो भी मैं बताऊंगा। सबसे पहला आपको अगर साइड स्लीव open करना है, चौक बनाना है, तो यहाँ पे एक इंच मार्जिन होना ज़रूरी है। एक इंच से थोड़ा ज़्यादा रहेगा चलेगा, पर एक इंच से कम नहीं होना चाहिए। क्यों? क्योंकि यहाँ पे फोल्ड करने के लिए इतना हमें चाहिए होता है, ठीक है। तो इसके लिए हमें यहाँ पे एक इंच मार्जिन चाहिए। अगर आप एक्स्ट्रा पट्टी लगाते हैं तो आधा इंच मार्जिन रहेगा तो चलेगा, ठीक है। तो चलिए अब हम इसको छोड़ देते हैं इसी तरीके से। सही कैसे मोड़ेंगे वो मैं बताऊँगा आपको, ठीक है। यहाँ से शुरू करते हैं और पीछे वाले भाग जो है इसमें मैं क्लियर बताऊँगा, ठीक है। ध्यान से देखिएगा। देखिए ये पूरा साफ़ सुथरा मुड़ गया है, इसमें थोड़ा भी ऐठा हुआ नहीं है, नहीं छोटा बड़ा हुआ है, ठीक है। तो ये मैं पीछे के पल्ले में बताऊंगा अभी मारते मारते। अब इधर पे ध्यान दीजिएगा कि कैसे हम फास्ट मोड़ेंगे, वो चीज़ आपको समझाना है मुझे।
तो यहाँ पे क्या करना है कि इसको ऐसा पकड़ना है, ये मेन खेल जो है यहाँ पे हाथ से पकड़ने का, और ये हाथ को ऐसा लेना है, ऐसा ये अंगुली अंदर जाना चाहिए, थोड़ा बहुत अगर नाखून होगा तो ज़्यादा बेटर है। और दो अंगुली से ऐसा पकड़ना है और इसको यहाँ पे नहीं, यहाँ पे टाइट रखना है, यहाँ पे, यहाँ पे टाइट रख के थोड़ा सा, और इसको हम फास्ट एकदम मोड़ते चले जाएंगे, अपने आप पे मुड़ते जाएगा। ये देखिए, ठीक से देखिएगा, ये चीज़ ऐसा रहेगा, ठीक है, ऐसा। अब देखिएगा मैं कैसा मोड़ता हूँ। यहाँ पे देखिए थोड़ा भी छोटा बड़ा नहीं हुआ है, ठीक है। अब इसको हम ऐसा ही मोड़ देंगे, ऐसा बाहर नहीं निकालेंगे, ऐसा मोड़ेंगे, ठीक है। और इसको इधर लाएंगे, फिर बैक करेंगे, देखिएगा ऐसा यहाँ पे सुई फंसा कर घुमा देना है, इसको रिवर्स करके पीछे करना है और फिर आगे लाए। अब यहाँ पे पीछे की पल्ला है हमारा, देखिएगा आप कैसे मोड़ूंगा। और उसके बाद मैं बताऊंगा यहाँ पे कि यहाँ पे जो बहुत सारे लोगों के फट जाता है पहनने के बाद, अगर ज़्यादा टाइट होता है तो फट जाता है, तो उसका सही तरीका क्या है कि यहाँ पे कैसे सिलाई लगाएं कि फटेगा नहीं, ठीक है। तो शुरू करते हैं यहाँ के लिए। यहाँ पे भी सेम प्रोसेस करना है, यहाँ पे इतना टाइट रखना है, यहाँ से देखिए ऐसा करेंगे ना तो अपने आप मुड़ने लगा, ठीक है। और फिर वही तरीका अपनाएंगे ऐसा, और देखिए एकदम फास्ट, सुपर फास्ट और अच्छे से मुड़ जाएगा। देखिए छोटा बड़ा यहाँ पे नहीं हुआ, यहाँ पे देख लीजिए कितना साफ सुथरा मुड़ा है, हाँ देखिए एकदम साफ है, थोड़ा भी इधर उधर नहीं है। अब यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, इसको ऐसा मोड़ेंगे इधर से, ठीक है। यहाँ पे क्या करना है आपको, यहाँ पे ऊपर लाना है और जहाँ तक खुला हुआ है उससे एक इंच आपको ऊपर लाना है ताकि आपको उस साइड का चोंच नहीं निकले, ठीक है। यहाँ से एक इंच ऊपर ला के फिर स्क्वायर घुमाना है, देखिएगा। देखिए हमने एक इंच ऊपर से घुमा दिया है यहाँ पे, ठीक है। ये क्या होगा कि बहुत फिनिशिंग बनेगा। और लास्ट में अभी मैं बताऊंगा कि यहाँ पे फटता है तो उसके लिए क्या उपाय करना चाहिए।
यहाँ पे मैं छोड़ देता हूँ, खोल के सीधा करूँगा इसको, अच्छा करूँगा, ठीक है। तो अब चलते हैं हम मेन पॉइंट पे, जो यहाँ पे अगर ज़्यादा टाइट होता तो फट जाता है, तो उसके लिए क्या करना चाहिए। तो उसके लिए आपको करना क्या है, जो बचा हुआ कपड़ा है उसको ले लेना है। ये ब्रांडेड कपड़े में ये सब तरीका अपनाए जाते हैं, ठीक है। और ऐसा एक सवा इंच या डेढ़ इंच का काट लेना है, ठीक है। इसको हम एक पट्टी बनाएंगे ऐसा, देखिए इस तरीके से। इसको हम दो भाग में काट देंगे दोनों तरफ के लिए, ठीक है। ये हो गया। अब थोड़ा सा छोटा और रख लेंगे, ज़्यादा बड़ा चाहिए ही नहीं हमें, इतना बड़ा में हो जाएगा काम। एक तरफ मैं लगाकर बता देता हूँ आपको। अब इसको यहाँ पे क्या करना है, इस जगह पे ऐसा लेना है, इस जगह पे रखकर ऐसा, और ये पट्टी को ऐसा मोड़ना है ऐसा, और यहाँ से यहाँ तक लगाना है। देखिए यहाँ पर समझिएगा आप ध्यान से, कहाँ पे लगाना है, इसको यहाँ पे लगाना है, ठीक है। और ऐसा रख के सिलाई लगाना है चारों तरफ मोड़ कर, ये देखिए ऐसा। देखिए कितना अच्छा ये हो गया ना। अब एक कप भी नहीं फटेगा इधर से और इतना अच्छा होएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको इस चौक को मोड़ना है और फास्ट मोड़ने का भी मैंने तरीका बता दिया है। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। और इधर से भी देख सकते हैं आप, इधर से देखिए, ये कभी टूटेगा नहीं, कभी फटेगा भी नहीं जल्दी, बहुत मजबूत हो गया। ऐसा कितना भी होगा कपड़ा फट जाएगा लेकिन सिलाई कभी नहीं टूटेगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना और शेयर ज़रूर कर देना। धन्यवाद।